मित्रों आप सभी का स्वागत है आज जतिन प्रसाद जी हमारे बीच में हैं आप उत्तर प्रदेश से आते हैं और भारते जनता पार्टी की नीती हमारे मान्य प्रदान मंत्री जी नरेंद मोदी जी के नीतुर्तों से प्रभावितों के भारते जनता पार्टी के परिवार में शामिल हो रहे हैं हम आपका स्वागत करते हैं जतिन प्रशाजी जैसा कि आप सब लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश के बड़े कद्धावर नेता हैं। आप पूर में केंद्रिय मंत्री रहे हैं। कांगरे संगठन में कई विविन पदों में आपने कारे किया है। आपके पिता जी स्वर्गय जतिन प्रशाज जी उत्तर प्रदेश के बहुत बड़े नेता रहे हैं। हम आपका स्वागत करते हैं भारते इंता पार्टी वे और मैं आदर्निय प्यूस गोईल जी जो आज हमारे मद्द्य हैं। उन से मैं आगरे करता हूं कि वह श्री जतिन प्रशाज जी को पार्टी की सदस्ता दिलाएं और पार्टी की सदस्ता की परची उनको सौंपे। अधनिय प्यूस गोईल जी बुके देखे आपका स्वागत करें। इस अफसर पर मैं केद्रिय मंत्री आधनिय प्यूस गोईल जी से आगरे करूँगा कि जतिन प्रशाज जी का शब्दों के माध्यम से स्वागत करें। आधनिय प्यूस गोईल जी। धन्यवाद अनिल जी। मान्या जितिन प्रशाज जी। मैं बहुती छोटी आयू से उत्तर प्रदेश की सेवा में अपना पूरा जीवन जोग दिया। मुझे अभी भी याद है शायद इनकी उम्र शायद सिर्फ 27 वर्श की थी। जब अक्लास आत्मक एकड़म सडनली उनके पुझे पिता जी के दिहान थुआ। और ये मुंबई में तब काम करा करते थे बहुत अच्छी पद पर थे। दून स्कूल से पढ़ाई की श्रीराम कॉलिज से दिल्ली के विख्यात कॉलिज से पढ़ने के बाद अपने काम में लगे थे जब बहुत छोटी उमर में उनको परिवार को ये धका पड़ा। लेकिन छोटी आयू में भी उन्होंने जिस प्रकार से पूरे उत्तर प्रदेश में दोरा किया। उत्तर प्रदेश के अलग-अलग जिलों में जाके अपनी प्रतिभा से अपने काम से लोगों का दिल जीता। दो बार पार्लिमेंट में अच्छी मतों से जीते। पहली बार शाजापूर से 2004 में और जिस प्रकार से उन्होंने पूरे उत्तर प्रदेश की रादनीती में एक बहुत प्रमुक भूमी का वर्षों वर्षों तक निभाई वो हम सब देखा करते थे। इनके पिता जी का भी बहुत बड़ा योगदान था वर्षों वर्षों तक कॉंग्रेस में और कॉंग्रेस पार्टी हो, कॉंग्रेस की सरकारे हो। उसमें बिना कोई पद के उन्होंने जिस पकार से सेवा करीती देश की, वो हम सब भली भाती याद करते हैं। केंदर सरकार में भी मेरे मित्र जितेन जी अलग-अलग विभागों को देख चुके है, मिनिस्टर के नाते काफी बड़ा अनुभाव है उनका, चाहे वो इसपात मंत्राले हो, चाहे पेट्रोलियम और नैचुरल गैस हो, चाहे वो सडक परिवाहन हो, या एजुकेशन मिनिस्टरी, चारों में उन्होंने अपनी छाप छोड़ी थी, मुझे तो एक परस्तल अनुभव भी है, मैं याद करता हूँ कि जब यह में पहले कॉंग्रेस की सरकार थी, तब इन्होंने बहुत प्रहत्ना करके, उत्तर प्रदेश में अपने शेत्र में एक मीटर गेज से ब्रॉड गेज लाइन कर्वर्जन स्विक्रित तो करा पाई, लेकिन उसको गती नहीं दिलवा पाई थे, कि वो जल से जल खतम हो, जल से जल वो पूरा हो काम, मोदी जी की सरकार 2014 में आये, तब ये सांसद नहीं रहे, लेकिन उत्तर प्रदेश की जनता की सुविधाएं सुद्रे, उत्तर प्रदेश में, अपने शेत्र में काम चालू रहे, उसके लिए लगातार पीछे पढ़े रहे, और रेल मंत्रा लएकि पीछे ऐसा पढ़े रहे कि उन्होंने उस प्रोजेक्ट को कम्प्लीट करवाया, मूधी सरकार आने के बाद, एक प्रकार से ऐसे युवा नेता, जमीन से जुड़े हुए नेता, लोगप्रियों नेता, और जिनकी प्रात्मिक्ता समात सेवा रही हो, जिनको देश के प्रती प्रेम हो, एक बहुत ही कदावर नेता, जैसे आनेल जी ने कहा, उत्तर प्रदेश की रादनीती में, जिनका बहुत बड़ी भूमी का आगे मैं देख पा रहा हूं, ऐसे श्री जितन प्रसाद जी, हम सब को आज हमारी पार्टी के साथ, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नित् रहे हैं, मैं इनका तहे दिल से स्वागत करता हूं, और मुझे विश्वास है कि इनके आगमन से पार्टी को भी बल मिलेगा, और जितन प्रसाद जी को देश सेवा, समाच सेवा के लिए एक अच्छा मौका मिलेगा, जितन जी आप भी कुछ कहना चाहिए? बहुत बहुत धन्यवाद आदर्णिया पियोश गोईल जी आपने जो मेरे बारे में जो बक्तत पुरखा, अनिल बनुली जी आपका भी धन्यवाद, सर्फ प्रथम तो मैं आज के इस दिन भारते जंतापाठी के राष्ट्रे अध्यक्ष श्री जेपी नड़्डा जी, इ इस देश के कर्मयोगी ग्रह मंत्री आदर्णिया अमिच्ष जी और समस्त भारते जंतापाठी नेत्रित का मैं धन्यवाद अर्पित करता हूं, कि उन्होंने आज इस भारते जंतापाठी परिवार में मुझे सदस्ता और सम्मान दिया है, और ये मेरे जीवन, राजनेटि जीवन का एक नया अध्याय शुरू हो रहा है, जैसे कि आप जानते हैं, मेरा कॉंग्रेस पाटी से तीन पीडियों का साथ रहा है, तो ये महतपूर्ण निर्ने जो मैंने लिया है, बहुत विचार, मंधन और सोच के बाद मैं इस फैसले पर पहुंचा हूं, और सवाल ये नहीं है आज कि मैं किस दल को छोड़ के आ रहा हूं, मगर सवाल ये है कि किस दल में जा रहा हूं और क्यों जा रहा हूं, ये मैंने पिछले कुछ वर्षों से आट-दस सालों से महसूस किया है, अपने अनुभव में राजनितिक जीवन में, लोगों से मिल के भ्रमन कर के देश भर में, कि अगर आज कोई इस देश में असली माने में कोई राजनितिक दल है, जो संस्थागत, इंस्टिूशनल दल है, वो भारती जनता पाटी है, बाकी दल तो ब्यक्ति विशेश और शेत्रिय, शेत्र के हो गए, मगर राश्ट्रिय दल के नाम पे अगर आज भा चुनौतियां और परस्तितियों से हमारा देश और विदेश में भी, हमारी सीमाओं पे भी जो चुनौतियों का सामना कर रहा है, उसके लिए अगर आज इस देश हित में कोई दल और कोई नेता सबसे उप्यूक्त और मजबूती के साथ ख़़ा है देश हित में, तो भारत जिन्तापाटी और प्रधानमंत्री नरेंद मोदी जी है, यह जो दशक है, यह भी मैंने एक बक्तब सुना था प्रधानमंत्री जी का, निर्नायक होगा भारत के लिए और आने वाली पीडियों के लिए, भारत दिश्ट पढ़ल पे क्या भूमिका निभाएगा, वो यहां सरकार पे करेगी और नित्रत पे करेगा, और प्रधानमंत्री जी राद दिन भारत की सेवा में निसार्थ लगे वे हैं, हम देखते आएं, हमने चुनोतियों का सामना भी किया, जिता ने हमें दरकिनार भी किया है, तो हम जानते हैं कि उनके प्रती देश की भावना क्या है निर्मान कर रहे हैं उसमें मुझे भी एक सदस्ता जो आज मैंने घ्रहन किये भारत जंता पाटी की एक योगदान चोटा सा करने का भारत की प्रती प्रती जंता कि करनेवाली पीडियों की प्रती करने का अफसर मिलेगा ये मैंने विचार करके इस निर्णे पे पहुंचा हूँ कल्यान काड़ी योजना है तो पुद्धान मंतरी जी ने की हैं जो गाउं गाउं हम देखते हैं जाए विद्धिकरण हों शोचाले हों गैस योजना हों तमाम उन गरीबों का ध्यान रखा है और उन लोगों का ध्यान रखा है जो असली में जरूरत मन्द हैं और दूसरा कारण ये भी है कि जिस दल में मैं था मुझे ये महसूस होने लगा कि हम लोग राजनीत में हैं और राजनीत एक माध्यम है दल भी माध्यम है अगर आप अपने लोगों के हितों की रक्षा नहीं कर सकते उनके लिए काम नहीं आ सकते तो आपका राजनीत और दल्ग से में रहने में क्या हो चित तो यही मेरे मन में और चाहे वो देशित हो चाहे वो प्रदेश हो चाहे वो जिला हो अगर आप अपने लोगों के उप्योग नहीं आ सकते, उनके सहायता के लिए आप मौजूद नहीं हो सकते और आपके इस लायक नहीं है कि आप अपनी जनता के हितों की रक्षा कर पाएं तो वो मुझे महसूस होने लगा कि वो कॉंग्रस पार्टी में नहीं कर पा रहा हूँ भारत जनता पार्टी वो माध्यम बनेगा, वो सशक संगठन, देश व्यापी इतना संगठन, इतना मजबूत नेतरत जो आज देश को जरुवत है मैं इस वक्त जादा बोलना नहीं चाहता, मेरा काम बोलेगा, मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ सभी मेरे उन कॉंग्रेजनों का जिनका मुझे आशरवाद मिला और साथियों का इतने वर्ष तक मगर अब मैं समर्पेत एक गोविल जी, आप सब जानते हैं आपका धन्यवाद दूँगा, एक कारकरता के रूप में भारते जन्ता पाठी के मैं कार करूँगा और वो है उद्देश सबका विकास और सबका साथ जो उद्देश है एक भारत और श्रेश भारत का वो लेके एक कारकरता के रूप में मैं काम करूँगा, बहुत-बहुत धन्यवाद आप सभी लोगए